तो दोस्तों, अगर मैं आपको यह कहूं कि इस घड़ी का जो कांटे हैं वह उल्टी दिशा में घूम रहा है तो शायद आप यकीन नहीं करेंगे, क्योंकि ऐसा प्रॉब्लम ना आज तक आपने देखा होगा और ना ही कभी सुना होगा। तो दोस्तों, जो घड़ी होता है आपने देखा होगा वह राइट से लेफ्ट की ओर घूमता है, मगर दोस्तों ये जो घड़ी के कांटे हैं वह लेफ्ट से राइट की ओर घूम रहा है, यानी कि उल्टी दिशा में घूम रहा है। तो चलिए मैं आप लोगों को पहले इसका जो बैटरी है उसे लगा लेता हूं और लगाकर भी आपको दिखाता हूं कि किस तरह से जो घड़ी है वह उल्टी दिशा में घूम रहा है। तो मैंने यहाँ पर इसके बैटरी को लगा लिया और आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इसका जो कांटे हैं दोस्तों वह लेफ्ट से राइट की ओर घूम रहा है और प्रत्येक घड़ी होता है वह राइट से लेफ्ट की ओर घूमता है, आपको पता ही होगा। तो दोस्तों इस video में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं कि इस घड़ी में ऐसा क्या प्रॉब्लम है, ऐसा क्या फॉल्ट है जिस कारण से ये घड़ी का कांटे है वह उल्टी दिशा में घूम रहा है और इस फॉल्ट को आप किस तरह से ठीक कर सकते हैं इसके बारे में आपको बताने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो दोस्तों video अच्छा लगे तो लाइक करें झट से। इसी तरह का video और भी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और लगे रहे डट के, क्योंकि हमारा एक्सप्लेन करने का अंदाज होता है जरा हट के। तो चलिए दोस्तों video स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया है कि ये जो घड़ी है वह उल्टी दिशा में चल रहा है। तो चलिए मैं आप लोगों को लगभग 10 मिनट चलाकर दिखाता हूं। तो आप यहां पर देख पा रहे हो ये जो घड़ी की इस प्रत्येक में चल रहा है, आप देख पा रहे हैं। तो दोस्तों आप इस इसे देखकर आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है, आखिर ये घड़ी में क्या फॉल्ट है जिस कारण से यह उल्टी दिशा में चल रहा है। तो दोस्तों इस इसके बारे में आपको कंप्लीट बताऊंगा और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके भी दिखाऊंगा। तो दोस्तों इससे पहले हम यहाँ पर विस्तार से समझते हैं कि इस घड़ी में जो फॉल्ट हुआ वह कैसे हुआ है। तो दोस्तों ये जो घड़ी है वह उसे एक बंदे ने मेरे पास लाया और उसने इस घड़ी को repair या ख़राब हो चुका था, यानी कि चल नहीं रहा था, तो उसने इस घड़ी को repairing करने की कोशिश किया और उस दौरान उसने इस घड़ी के सभी पार्ट को बाहर निकाले थे और प्रत्येक बाहर निकाले थे और उसने उसको कुछ समझ में नहीं आया तो वापस से सभी पार्ट को लगा लिए और देखा, लगाकर उसने देखा कि घड़ी तो चल रहा था बट दोस्तों उसका जो डायरेक्शन है वह उल्टी चल रहा था। तो दोस्तों उसको आश्चर्य हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो उस बंदे ने इस घड़ी को मेरे पास लाया। तो मैंने उससे पूछा कि उसने इस घड़ी के साथ क्या-क्या किया, तो उसने पूरी जानकारी मुझे बताया कि कौन-कौन से पार्ट को उसने ओपन किया था। तो मुझे समझ में आ गया कि उसने, उस बंदे ने क्या गलती किया, यानी कि इसको फिटिंग करते समय उसके हाथों से गलती हुआ, जिस कारण से जो घड़ी का डायरेक्शन है वह उल्टी दिशा में चल रहा है। दोस्तों ये जो फॉल्ट है वह अपने आप नहीं आता, मैं आपको बता दूं, क्योंकि दोस्तों ये खुद इंसान जो repairing करने वाला होता है उससे गलती हो जाता है, जिस कारण से घड़ी का डायरेक्शन चेंज हो जाता है। दोस्तों इस फॉल्ट को ठीक करने के लिए हम क्या करेंगे, इसके सभी पार्ट को यहाँ पर ओपन करते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने इसके पार्ट को ओपन कर दिए। अब हम दोस्तों इसमें जो छोटा-छोटा गियर लगा हुआ है उसे भी यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं। तो चलिए हम इसे बाहर निकालते हैं अब दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इस वाले पार्ट में इसका कॉइल लगा हुआ है, आप देख सकते हैं, और कॉइल के अंदर एक लोहे का पट्टी लगा हुआ है, आप देख सकते हैं ये वाला। तो दोस्तों यही इसका फॉल्ट का कारण है, क्योंकि दोस्तों ये जो लोहे का पट्टी होता है इसी से घड़ी का डायरेक्शन चेंज होता है। तो उस बंदे ने क्या किया था, इस पट्टी को भी बाहर निकाला था और दोस्तों इस पट्टी को देखने से आपको पता नहीं चलेगा कि कौन सा उल्टा है कौन सा सीधा है। तो उसने खोले थे और वापस से लगा दिया। तो उससे गलती यहीं पर हुआ था कि जो पट्टी था उसको उसने उल्टा लगा दिया था, जिस कारण से ये जो घड़ी है वह उल्टी दिशा में चल रहा है। तो दोस्तों इस डायरेक्शन को चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो पट्टी लगा हुआ है जिसे उसने उल्टा लगा दिया था उस बंदे ने, तो हम इस पट्टी को बाहर निकालेंगे और इसे पलट कर लगाएंगे, जिससे कि इस घड़ी का डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो पट्टी है उसे आप इस कॉइल का स्टेटर भी कह सकते हैं, आप चाहें तो। तो हम इस पट्टी को इस तरह से बाहर निकालेंगे और इस तरह से पलटी करके यहाँ पर वापस लगा देंगे, जिससे कि दोस्तों ये जो घड़ी का डायरेक्शन है जो कि उल्टा चल रहा है वह फिर से सीधा चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो हमने इस पट्टी को पलट कर दोबारा से यहाँ पर लगा दिया है। अब इसके बाद हमें कुछ नहीं करना दोस्तों, इसे वापस से इसका जो कवर है वहाँ पर फिट कर देना है। तो चलिए हम इसे वहाँ पर इसका जो कॉइल है उसे यहाँ पर लगाते हैं और इसके दोस्तों सारे गियर है, सारे गियर को भी यहाँ पर लगा लेते हैं। लगा कर इसको फिट करेंगे और फिट करने के बाद हम इसमें बैटरी डाल के आपको दिखाएंगे कि इस घड़ी का डायरेक्शन चेंज हुआ या नहीं हुआ। तो दोस्तों हम यहाँ पर इसका जो बैक कवर है उसे भी यहाँ पर लगा लेते हैं। अब चलिए हम यहाँ पर इसका जो बैटरी है उसे लगाएंगे और लगाकर दोस्तों इसका जो सेकेंड वाले सुई है उसे लगाएंगे और लगाकर आपको दिखाएंगे कि इस घड़ी का डायरेक्शन चेंज हुआ कि नहीं हुआ। तो चलिए हम यहाँ पर इसका जो सेकेंड वाला सुई है उसे यहाँ पर लगा लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये जो घड़ी का डायरेक्शन है वह बिल्कुल चेंज हो चुका है, यानी कि जो पहले उल्टी दिशा में चल रहा था वह अब सही दिशा में चल, चलने लग गया है, आप देख पा रहे हैं। तो दोस्तों अब आपको समझ आ गया होगा कि आखिर इस घड़ी में क्या फॉल्ट था और किस गलती के कारण ये जो घड़ी का डायरेक्शन है वह उल्टी दिशा में चल रहा था। तो यहाँ पर इस घड़ी का डायरेक्शन सही हो चुका है, अब फिर से सही चलना स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको इस video में कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा और इसी तरह के और भी नॉलेजेबल वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल पर क्लिक जरूर कीजिएगा।